एक टास्क दूं, अपनी दादी नानी से पूछना कि कितने दिनों में नहाया करते थे गांव में। आपको सुनकर हैरानी हो जाएगी कि हफ्तों हफ्तों नहीं नहाया जाता था, क्योंकि उस समय हवा इतनी साफ थी कि नहाने की ज़रूरत महसूस ही नहीं होती थी। लोग इतने कर्मठ थे, इतने काम करते थे, लेकिन उसके बाद भी उनका शरीर साफ ही रहता था क्योंकि हवा इतनी अच्छी थी। आजकल का एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर देखा जाए तो नहाने के बाद भी नहाया हुआ महसूस नहीं होता। साक्षात जो हमारे सामने सूर्यदेव मौजूद हैं, उनकी किरणें भी हमारे लिए अब स्वास्थ्यवर्धक नहीं रही। जी हाँ, सिर्फ डॉन एंड डस्क यानी कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय की जो किरणें होती हैं सूर्य की, सिर्फ वही हमें स्वास्थ्य देती हैं, बाकी सभी हमें बहुत बुरे बुरे रोग देती हैं। जी हाँ, ये सिद्ध हो चुका है कि सूर्य की किरणें हमारे शरीर पर, हमारी कोशिकाओं पर जैसे ही पड़ती हैं तो कर्क रोग जैसी परेशानियां भी हो सकती हैं। इसीलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है सनस्क्रीन का एप्लीकेशन लगाना ही है। तो आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने के लिए आई हूँ DIY यानी कि do it yourself sunscreen preparation, जिसको आप घर पर प्रिपेयर करेंगे, बहुत ही सिंपल चीज़ों से प्रिपेयर करेंगे और बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स अपनी स्किन के लिए पाएंगे। पूरी वीडियो को ध्यान से देखना बहुत आवश्यक है, वरना सनस्क्रीन का जो मैजिक है वो आप मिस कर देंगे। नमस्कार और स्वागत है मेरे परिवार का उनके अपने चैनल Preityप्रेरणा पर, जहां पर मैं बहुत ही अमेजिंग DIY रेमेडीज़ लेकर आती हूं, जिसे यूज़ करके मेरा परिवार बहुत खुश है। अगर आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में बेल आइकन है, उसे भी क्लिक कर दीजिए, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वापस आके फिर से हमसे मिल सकें। आज के वीडियो में मैं आपसे बात कर रही हूँ about do it yourself sunscreen, कि हम घर पर सनस्क्रीन कैसे बना सकते हैं। ध्यान से सुनना अनिवार्य है, वरना मिस हो जाएंगी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहले बात करते हैं कि सनस्क्रीन की आवश्यकता क्या है। सूर्य तो देव हैं, ये तो आशीर्वाद ही देंगे, तो इनसे क्यों प्रोटेक्शन चाहिए हमें? देखिए, हमारा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है, जो पोल्यूशन लेवल है और भी बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि सन की जो रेडिएशंस हैं वो अब हमारे साथ you know इन सभी चीज़ों से मिलजुल कर हमें हार्म ही कर रही हैं। सूर्योदय और सूर्यास्त सिर्फ यही दो समय हैं जब सूर्य की किरणें हमें कोई परेशानी नहीं देती बल्कि स्वास्थ्य देती हैं। लेकिन इस समय किसके पास वक्त है कि सूर्य की किरणें ले पाएँ? तो बाकी समय जो हमारा इंटरेक्शन होता है सनरेज के साथ, सन रेडिएशंस के साथ, वो सभी हार्मफुल है। तो कैसे बचा जाए, इसको प्रोटेक्ट किया जाए। जितना भी हमारी स्किन बाहर एक्सपोज हो रही है उस पर हमें सनस्क्रीन लगानी है। बहुत सारे लोगों को गलतफहमी होती है कि चेहरे पे अलग सनस्क्रीन होती है, बॉडी पे अलग सनस्क्रीन होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता। सेम सनस्क्रीन आप चेहरे पर भी लगाते हैं और पूरी बॉडी पर भी लगाते हैं। So I hope that answers so many questions out there. You can use the same thing on your entire body, which includes your face.
सन की रेज में बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम ऐसा होता है जिसकी रेडिएशंस हमारी स्किन के लिए कंपैटिबल नहीं होती, जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस। इसको दो भागों में विभाजित किया जा चुका है and that is your UVA यानी कि ultraviolet A and ultraviolet B. अब ये क्या है? अल्ट्रावायलेट ए रेडिएशंस वो हैं जिनका हमें पता नहीं चलता और ये हमारी स्किन में अंदर तक पेनिट्रेट करके अंदर की सतह को जला देता है। जी हाँ, sunburn. Most of the important example जो इसका होगा वो pigmentation है। हमारे ऊपर की सतह तो बिल्कुल ठीक रहती है लेकिन अंदर की स्किन जल जाती है। तो इसका मेन कारण होता है कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस जो ए स्पेक्ट्रम है वो हमारी स्किन को डैमेज कर चुका है। अल्ट्रावायलेट बी जो रेडिएशंस होती हैं वो हमारी स्किन को ऊपर से बर्न करता है। हमें पता है सनबर्न क्या होता है, तो जो सनबर्न आउटर बॉडी में होता है it is because of UVB, ultraviolet radiations B. दोनों ही रेडिएशंस हमारे लिए you know अच्छी नहीं है, स्किन को ख़राब करती हैं, पिगमेंटेड करती हैं, जला देती हैं। तो इन दोनों ही रेडिएशंस को हमें ब्लॉक करना होता है। अब किससे ब्लॉक किया जाए? देखिए, नॉट ओनली दिस प्लेटफॉर्म, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर बहुत सारे लोग DIY रेमेडीज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं, which is a very beautiful thing, it's a revolution. जिसको जितना नॉलेज है वो यहाँ पर शेयर कर रहा है। लेकिन मैं अपने परिवार को आगाह करना चाहूँगी, एडुकेट करना चाहूँगी कि प्लीज़ आप खुद भी चीज़ों के बारे में पढ़िए। It's very very important. बहुत सारे लोग कैरेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, गाजर का इस्तेमाल कर रहे हैं, carrot seed oil, carrot seed essential oil और मे बी कैरेट जूस का इस्तेमाल कर रहे हैं to make sunscreens. Let me tell one thing, very important thing to all of you, कि carrot seed essential oil topically आपकी स्किन को सन से नहीं प्रोटेक्ट कर सकता। जी हाँ, टॉपिकल एप्लीकेशन के लिए carrot seeds are absolutely not helpful. आप कुछ भी उससे बना लीजिए, वो आपको सन प्रोटेक्शन फैक्टर जिसको SPF हम बोलते हैं वो नहीं दे सकता। तो इसीलिए you have to educate yourself and this is not possible. तो क्या किया जाए? देखिए, सबसे पहले तो अगर आप ये वाली वीडियो मेरी चेकआउट कर सकते हैं तो that would be great for you, क्योंकि यहाँ पर मैंने मार्केट बेस्ड सनस्क्रीन्स कौन-कौन से अवेलेबल हैं, कौन-कौन सी स्किन टाइप किस सनस्क्रीन को यूज़ कर सकती है और अमेजिंग रिजल्ट्स अपने लिए पा सकती है, क्योंकि यहाँ पर आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि कौन सा सनस्क्रीन आप यूज़ कर सकते हैं। बट टू दोज पीपल जो घर पर प्रिपेयर करना चाहते हैं, आप लोगों को बेसिकली तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए। नंबर वन, एक बेस चाहिए जो कि हो सकता है आपका शिया बटर, जो कि हो सकता है आपका बी वैक्स, या फिर हो सकता है अनसेंटेड लोशन। कोई भी एक चीज़ आप ले लीजिए।
नंबर टू आपको चाहिए जिंक ऑक्साइड। देखिए FDA रिकमेंड करता है सिर्फ दो ही चीज़ें to be used as S P F, that is sun protection factor, जो कि है जिंक ऑक्साइड, जो कि पाउडर्ड फॉर्म में आपको ऑनलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा। जो मुझे ठीक लगा मैं उसका लिंक नीचे आपको दे दूंगी, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। और दूसरा होता है टाइटेनियम ऑक्साइड, जो कि जिंक ऑक्साइड को आप लेकर आ सकते हैं। आप लोगों को अगर आप 100 ग्राम प्रोडक्ट बना रहे हैं तो 40 ग्राम जिंक ऑक्साइड का इस्तेमाल करना है। जी हाँ, तभी आपका ये कारगर होगा, अदरवाइज there is no point. और तीसरा इंग्रेडिएंट जो आपको लेना है that could be some sort of, या तो आप बी वैक्स ले सकते हैं, मतलब कि आपको कोई ल्यूब्रिकेटिंग फैक्टर चाहिए जो कि आराम से स्लिप हो सके, यानी कि आप रैंडमली कुछ भी नहीं ले सकते कि कोई एसेंशियल ऑयल डाल लिया या समथिंग। दो आप फ्रेग्रेंस के लिए थोड़ा बहुत कर सकते हैं, but not more than that. ये तीन बेसिक इंग्रेडिएंट्स आपको चाहिए to prepare your DIY sunscreen which will be chemical based. Obviously आप यूज़ कर रहे हैं केमिकल, तो वो chemical based sunscreen आपका हो जाएगा। पर आप तो बोलते हो केमिकल नहीं यूज़ करना। <laughs> देखिए, अब मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ कि आयुर्वेद क्या कहता है। आयुर्वेद में दूरदर्शिता थी, उन्होंने कब की you know बहुत पुराना आयुर्वेद का हमारा नॉलेज है जो वो सब बातें बता देता है जो आज डॉक्टर्स डिस्कवर कर रहे हैं। तो आयुर्वेद में सन प्रोटेक्शन फैक्टर के लिए जिस चीज़ का बखान किया है वो है तिल तेलम, यानी कि sesame seed oil. Sesame seed oil, देखिए वैसे भी हमें विंटर्स के लिए सनस्क्रीन चाहिए और विंटर में तेल का एप्लीकेशन इज़ जस्ट अमेजिंग. मैं आपको बता रही हूँ, अभी तो लग रहा होगा क्या बोल रही हैं यार, तेल कैसे लगा सकते हैं, बट बिलीव मी, जिस तरीके से मैं अभी आपको बता रही हूँ, आपका मतलब चेंज हो जाएगा परसेप्शन कि you know ऐसा भी हो सकता है। जी हाँ, ऐसा हो सकता है। तो प्लीज़ ध्यान से सुनिए what needs to be done. सबसे पहले समझिए कि कोकोनट ऑयल एंड तिल का तेल, जब इनको इक्वल क्वांटिटीज़ में लिया जाता है तो ये आपका जो सन का हार्मफुल स्पेक्ट्रम है उसका 75% को रोक सकता है। आप जा, आप कुछ मत लगाइए अपने चेहरे पर, 20 मिनट के लिए सन रेज के सामने मतलब सन के सामने चल जाइए, धूप की डायरेक्ट रेडिएशंस खुद पर आने दीजिए, तो 20 मिनट के लिए आपको 75% हार्मफुल रेज से बचा सकता है। जी हाँ, सिर्फ मैंने अभी तो कुछ बताया नहीं है, सिर्फ coconut oil and sesame seed oil, यानी कि नारियल का तेल और तिल का तेल, इनको मिला के लगाने से आप 75% नेगेटिव चीज़ों से बच जाते हैं सन की, कोई सन डैमेज आपको नहीं होगा। तो आप समझ सकते हैं कि कितने पोटेंट हैं ऑयल। पर ऑयल लगा के ऑफिस कैसे जाएंगे यार? जाएंगे, डेफिनेटली जाएंगे। आई टेल यू कैसे होगा। सबसे पहले तो हम ब्लेंड ऑफ ऑयल अपने लिए प्रिपेयर करेंगे जिसको हम एज अ सनस्क्रीन इस्तेमाल करने वाले हैं। Now what would that be? आप लोगों को एक बोल लेना है, इसमें आपको approximately 50 M L of coconut oil, 50 ml ऑफ तिल का तेल, जो तिल का तेल आपके पास अवेलेबल है। द बेस्ट थिंग इज़ आप कोल्ड प्रेस्ड ऑयल का इस्तेमाल करें क्योंकि हम स्किन पर एप्लीकेशन करने वाले हैं, लेकिन अगर नहीं है तो आप जो अवेलेबल है वो ले सकते हैं। 50 M L coconut oil, 50 M L तिल का तेल। नेक्स्ट आपको चाहिए 10 M L of almond oil and 10 M L of castor oil. जी हाँ, अरंडी का तेल जो होता है ये आपकी स्किन को सशक्त बनाता है, इसको इक्विप्ड कर देता है कि कोई भी परेशानी स्किन पर क्यों ना आने वाली हो, उससे आपकी स्किन फाइट कर सकती है। जी हाँ, आप इसके बारे में पढ़िए, मैंने बोला मेरी बातों पे विश्वास कतई मत कीजिए, पढ़िए इसके बारे में। और लास्ट में आप डाल सकते हैं rose essential oil, only for fragrance और कोई पर्पस नहीं है। चार से पाँच ड्रॉप आप रोज़ एसेंशियल ऑयल की ले लीजिए और इस पूरे के पूरे बोल को आप धूप में रख दीजिए। धूप से बचाने के लिए धूप में ही रखना है, जी हाँ, धूप से बचाने के लिए धूप में ही रखना है। और हम ज़्यादा देर के लिए धूप में नहीं रखेंगे, सिर्फ पाँच से सात मिनट, जब तक कि ये सारे के सारे ऑयल अच्छे से इन्फ्यूज़ ना हो जाए। आपको दिखेगा, आप देख सकते हैं कि ऑयल आपस में शुरू में नहीं मिलेंगे। जब आप इसे धूप में रख देंगे तो ये बिल्कुल एक सार हो जाएगा, बिल्कुल एक जैसा लिक्विड हो जाएगा। और इसके बाद आप इसको एक खाली बॉटल में ले लेंगे, पूरा का पूरा उसमें डाल लीजिए। अगर कोई पंप या स्प्रे बॉटल हो तो बेस्ट है क्योंकि एप्लीकेशन आसान हो जाता है। And your sunscreen is ready. तेल कैसे लगा लेंगे भाई, ये तो ब्लेंड ऑफ ऑयल है, ये तो हम सर पे लगाते हैं। जी हाँ, मैंने अभी आपको बताया कि आयुर्वेदा तिल तेलम को बोलता है कि ये बहुत ही अमेजिंग SPF रखता है। तिल का तेल और कोकोनट ऑयल, इन दोनों को अगर मिला दिया जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 20 SPF आपको मिलता है। लेकिन यहाँ पर हमने अरंडी का तेल और almond oil, which is a great source of vitamin E, इनका ब्लेंड प्रिपेयर किया है जो कि all together gives you an amazing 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 sun protection. अब इस्तेमाल कैसे करना है? सबसे पहले जब आप नहा जाएं, उसके बाद जब आप नहा गए हैं, you know your body is wet, आप ये थोड़ा सा ऑयल लीजिए, पूरे चेहरे पे, पूरी बॉडी पे, अच्छे से पैरों पे, you know entire body लगा लीजिए। डन। भाई सर्दियां हैं, खुश्की तो सभी को होती है, होती है कि नहीं होती है? अब खुश्की भी हटेगी और सन से प्रोटेक्शन भी मिलेगी। टू इन वन काम हो रहे हैं, तब तो आप तो खुशी हो जाना चाहिए। ये पूरा का पूरा ऑयल अच्छे से अपनी बॉडी पे लगा लीजिए, पानी के ऊपर ही। जी हाँ, आपकी बॉडी अभी गीली है, उसके ऊपर ही आपने लगा लिया। हमें पसंद नहीं है, it's very sticky, it's this and that, fine. तेल अच्छे से लगाने के बाद just one mug of water आप अपने ऊपर डाल लीजिए ताकि वो चिपचिपापन महसूस ना हो, लाइक डायरेक्ट ऑयल महसूस ना हो। हल्का बहुत तो रहेगा जो चाहिए भैया, मॉइस्चर नहीं चाहिए बॉडी में। इसके बाद आप अपने आप को अच्छे से वाइप ऑफ कर लीजिए।
गेट रेडी अच्छे से, चेहरे पे ऑयल लगा रहने दें, जी हाँ अभी लगा रहने दीजिए। उसके बाद जब आप बाहर आ जाए तो आप रोज़ वाटर को अपने चेहरे पर हल्का सा स्प्रे कीजिए एंड वाइप इट ऑफ। अगर आपको ऑयली महसूस हुआ तो आकर कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली लिख दीजिएगा, भाई हमें तो बहुत ऑयली लगा। I am pretty sure आप नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि जैसे ही आप रोज़ वाटर को क्लीन करेंगे टाल से, आपका चेहरा इतना मॉइस्चराइज्ड हो जाएगा एंड जो तेल आपने लगाया था वो अभी भी आपके स्किन में है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे स्किन को हमने वो जो प्रोटेक्शन फैक्टर है वो दे दिया है। मॉइस्चराइज हुआ वो अलग, पर SPF भी हमने लगा लिया है। देखिए ये जो तरीका है सनस्क्रीन से प्रोटेक्शन का, I would suggest जो लोग घर पर हैं या फिर जो बाहर नहीं जा रहे हैं वो इस्तेमाल करें। जो लोग बाहर जा रहे हैं वो मार्केट बेस्ड सनस्क्रीन्स का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि जो SPF वहाँ पर है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी कॉन्सेंट्रेटेड है और आपको अमेजिंग रिजल्ट्स देता है। ये जो हमने आयुर्वेद का पोर्शन लेके, आ, SPF अपने लिए प्रिपेयर किया है, this would definitely bear results, लेकिन अगर आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल करते रहेंगे तो, हालांकि एक बार के एप्लीकेशन से पचहत्तर प्रतिशत रेज को आप रोक सकते हैं, तो अगर आप रेगुलरली लगाते रहेंगे तो सोचिए आपकी स्किन खुद ही सशक्त हो जाएगी कि भैया हमें कोई डैमेज नहीं होना। इसीलिए अगर आप तेल वाला ये जो, अ, आयुर्वेदिक स्टाइल, अ, सनस्क्रीन प्रिपेयर कर रहे हैं तो मेक श्योर आप इसको रेगुलरली यूज़ करें ताकि आपकी स्किन इसके लिए रेडिएंट हो सके, रेडी हो सके और सन डैमेज से खुद को प्रोटेक्ट कर सके। I know, I know, I absolutely understand कि तेल सनस्क्रीन हो सकता है, ये समझने में, ये डाइजेस्ट करने में थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन अगर आप शांत दिमाग से बैठकर इसके बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे, इस्तेमाल करेंगे और रिजल्ट्स खुद देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये सब कुछ सही है, शत प्रतिशत सही है। इसको आप प्रिपेयर कीजिए, लगाइए और फिर डिफरेंस देखिए। एंड ये स्पेशली मैं आपके साथ अभी winter सीजन में शेयर कर रही हूँ क्योंकि ऑब्वियसली सन, अ, समर में ये चीज़ हम नहीं कर सकते, you know using oil as, uh, sunscreen थोड़ा डिफिकल्ट होता है, इसीलिए winter में इसका इस्तेमाल कीजिए ताकि समर तक हमारी स्किन इतनी रेडिएंट हो जाए कि बस समर रेडी होकर ही वहाँ पहुँचे। तो पूरे winter सीजन में आप इसको एज अ सनस्क्रीन यूज़ कर सकते हैं and you can see the change in your skin. क्या मैं ऐसा करती हूँ? देखिए जब भी मैं घर पर रहती हूँ सर्दियों में, I make sure कि मैं इस तरह से ब्लेंड ऑफ ऑयल्स ही अपने लिए एज अ सनस्क्रीन यूज़ करूँ, लेकिन if I am going out I make sure to wear sunscreen twice a day, morning में नहाने के बाद और शाम को I wash my face and I reapply my, uh, sunscreen. It's very important, very very important. हम लोग सोचते रहते हैं क्यों हमारी स्किन पे इतनी प्रॉब्लम हो रही है और सनस्क्रीन नहीं लगा रहे हैं, तो you know सनस्क्रीन नहीं लगा रहे हैं तो सन स्किन इश्यूज की आप बात करने के लिए एंटाइटल नहीं है। सनस्क्रीन इज अ नेसेसिटी जो आपको लगाना ही लगाना है।
तो आशा करती हूँ मेरे परिवार को समझ में आया है सनस्क्रीन क्या होता है, क्यों इस्तेमाल करना होता है, किस क्वांटिटी में आपको लगाना है, जेनरसली लगाना है, राइट? जेनरसली इसको अप्लाई करना है। अगर अभी भी आपकी कोई भी क्वेरी है related to this very sunscreen, do write down in the comment section and I will be there to answer all of it. Be very very relaxed, बहुत पॉजिटिव होकर इसका इस्तेमाल कीजिए। I am pretty sure आपको समझ में आएगा और आप इसका इस्तेमाल अपने लिए डेफिनेटली करेंगे। I'll see you all in the next video with something magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और Preityप्रेरणा के चैनल से जुड़े रहिए।